Meenu kitchen and garden zone में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, मैं फिर आ गई हूँ आपके लिए एक प्यारा सा वीडियो लेकर। तो दोस्तों, आज हम जैसे कि आपने टाइटल से पढ़ लिया है, आज हम बनाने जा रहे हैं आलू की सब्ज़ी और बहुत ही इजी मेथड से मैं इसे बनाऊँगी और इसमें बहुत ज़्यादा कुछ यूज़ नहीं करूँगी, ना ही इसमें प्याज यूज़ करूँगी, ना लहसुन और ना ही हरी मिर्च और बहुत ही इजी मेथड से ये सब्ज़ी बनेगी। तो देखिए, यहाँ पर मैंने उबले हुए आलू और एक कटोरी दही लिया है। आलू को हम जो आलू मैश करते हैं जिससे, उससे मैश कर लेते हैं। और बहुत ज़्यादा आपने आलू को जो है वो नहीं मैश करना है, थोड़े मोटे ही आपने रखने हैं। तो इस तरीके से मैंने सारे जो आलू हैं वो मैश कर लिए और कढ़ाई मैंने चढ़ा दी है, उसमें मैंने ऑयल डाला है। ये देखिए, सारे आलू मैं मैश कर चुकी हूँ और मैं आपको दिखा देती हूँ। ये जो आलू मैं आपको दिखा रही थी उतने ही आपने मैश करने हैं, ज़्यादा नहीं। और यहाँ पर दोस्तों मैंने सिंपली तीन टमाटर को आ, मिक्सी जार में पीस लिया है। और यहाँ पर दोस्तों मैंने ऑयल चढ़ा दिया है और ऑयल गर्म होने के बाद मैंने इसमें जीरा डाला है। और बहुत ही इजी मेथड से ये सब्ज़ी बनती है, लेकिन बहुत ही टेस्टी लगती है। आप ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा। और जैसे ही तेल में जीरा तड़कता है तो मैं उसमें मैंने पेस्ट डाल दिया है, जो मैंने टमाटर का पेस्ट बनाया था, दो तीन टमाटर का। बहुत ज़्यादा आपने टमाटर यूज़ नहीं करने हैं, आप तीन, दो तीन टमाटर बहुत हैं अगर आपकी सात आठ आलू आपने उबाले हैं तो। और इसमें दोस्तों मैंने हाफ़ स्पून के लगभग मिर्च डाली है और हाफ़ स्पून मैंने इसमें नमक डाला है, हाफ़ स्पून मैंने इसमें धनिया डाला है। आप और भी कुछ मसाले यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं ये सिंपली बना रही हूँ तो इसमें मैंने कुछ भी बहुत ज़्यादा कुछ भी नहीं डाला है। बिल्कुल सिंपल मेथड से ये सब्ज़ी बनकर रेडी होगी। तो जब मेरे मसाले पक जाएंगे और ऑयल ऊपर आ जाएगा तब मैं इसमें डालूँगी दोस्तों, जो मैंने एक कटोरी के लगभग दही लिया था उसी में से मैं सिर्फ दो चम्मच दही इसमें डाल दूँगी और इसे जल्दी से आप इसमें मिक्स कर दीजिए ताकि दही फटे ना। और जल्दी से मिक्स करते हुए आप इसको कड़छी को चलाइएगा।
और जब तक उबाल ना आ जाए, जब तक आप इसे चलाइएगा ताकि दही ना फट जाए। यहाँ पर दोस्तों आप अगर दही नहीं डालना चाहते तो आप लस्सी का भी यूज़ कर सकते हैं। आप आधा कटोरी लस्सी भी इसमें इस जगह पे डाल सकते हैं। लेकिन आपने बहुत ज़्यादा लस्सी या बहुत ज़्यादा दही नहीं डालनी है क्योंकि आप दही वाली सब्ज़ी नहीं बना रहे हैं। सिर्फ इसमें फ्लेवर के लिए आपको ये डालनी है, तो कम ही डालिएगा। और उसके बाद दोस्तों जब ऑयल ऊपर आ गया तो फिर मैंने उसमें आलू डाल दिए हैं और आधा चम्मच के लगभग मैंने इसमें नमक डाला है। आप भी अपने स्वाद अनुसार नमक डाल सकते हैं। और फिर इसको आप मिक्स करके आप इसमें दो गिलास के लगभग पानी डाल दीजिए और इसे मिक्स करके दोस्तों आप छोड़ दीजिए उबाल आने तक। और जब इसमें पाँच सात उबाल आ जाएं और थोड़ी आपको गाढ़ी लगने लगे सब्जी, तब आप इसे चलाकर और गैस बंद कर दीजिएगा। तो देखिए कितनी इजी तरीके से ये सब्ज़ी बनकर रेडी हो चुकी है और बहुत ही अच्छा इसमें टेस्ट आता है दोस्तों। इस सिंपल सी सब्ज़ी में बिना onion के भी ये सब्ज़ी टेस्टी लगती है। और यहाँ पर ये देखिए बिल्कुल रेडी हो चुकी है। बहुत ज़्यादा ग्रेवी इसकी नहीं रखनी है आपने। और मैं इसे एक बॉल में निकाल लेती हूँ। ये देखिए कितनी अच्छी सब्जी बनकर रेडी हो चुकी है। अब मैं इसे धनिए पत्ते से इस सब्जी को गार्निश कर दूँगी। और यहाँ पर दोस्तों इसमें एक सीक्रेट है, मैंने इसमें आधा चम्मच के लगभग देसी घी डाला है। जी हाँ, इस सब्जी का, इस सिंपल सब्जी का ये सीक्रेट है। आप इसमें आधा चम्मच जब ये सब्जी बन जाए तो आप घी डाल दीजिएगा और उसके बाद आप इसे धनिए से गार्निश कर दीजिएगा। आप यकीन मानिएगा दोस्तों, बहुत ही यम्मी सब्जी बनकर आपकी रेडी होगी और आपके जो मेहमान हैं वो उंगलियां चाटते रह जाएंगे बिना लहसुन प्याज की ये सब्जी बहुत ही अच्छी लगती है। ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा दोस्तों। Thank you.